चलो भाई, गुड मॉर्निंग भाई लोग, सारे के सारे बच्चे जल्दी जल्दी से जुड़ जाइए। भाई सबसे पहले हम लोग को क्या करना है कि थोड़ा सा ये जो अभी वर्तमान परिस्थिति है, इस वर्तमान परिस्थिति को भी देखते हुए हम लोग थोड़ी सी बातें करेंगे और इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए आप सारे के सारे बच्चे ध्यान देंगे। देखिए पहले तो सारे के सारे बच्चे जल्दी जल्दी से जुड़ जाइए और अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिए ताकि सारे मित्र बंधु बांधव यहाँ पे जुड़ पाएं। और देखो भाई, ये जो सरकारें कर रही है आजकल, इन सरकारों के खिलाफ बोलना बहुत जरूरी हो गया। अब इसलिए नहीं जरूरी हो गया कि आप कहेंगे कि गुरुजी आप तो मास्टर हैं, आप क्यों बोल रहे हैं। महात्मा तिलक से यही बात, जब वो स्वतंत्रता संग्राम के आंदोलन में कूदे थे तो उनसे भी यही बातें पूछी गई थी कि तिलक जी आप तो एक टीचर हैं, आप क्यों स्वतंत्रता संग्राम में कूद रहे हैं, जब आजादी आ जाएगी उसके बाद आप क्या करेंगे। तो तिलक जी ने जवाब दिया था, कहा था कि गणित का टीचर हूं, आजादी आ गई उसके बाद गणित पढ़ाऊंगा, विज्ञान पढ़ाऊंगा बच्चों को, मेरा काम पॉलिटिक्स करना थोड़े ही है, मैं तो मास्टर हूं, मेरा काम बच्चों को पढ़ाना है, आपको पढ़ाना है, मैं आपको पढ़ाना चाहता हूं, आप पढ़ो। लेकिन सरकारें अगर नहीं सुनेगी, बहरी हो जाएगी, तो हम क्या करें। तो एक बात हम आपको बता देना चाहते हैं कि जो ब्याह कराना जानता है वो श्राद्धो कराना जानता है। जिसको ब्याह का मंत्र आता है उसको श्राद्ध का भी मंत्र आता है। अगर सरकार ये सोचती है कि हम जो मन होगा वो करेंगे और कोई हमारे खिलाफ कुछ नहीं बोलेगा, तो ये गलत उसकी अवधारणा है। सरकार अब अपनी औकात में रहे, सोच के चलें, क्योंकि जो युवा उनकी सरकार ला सकती है वही युवा उनकी सरकार गिरा भी सकती है। और हम कोई दो हज़ार चौबीस का इंतजार नहीं करने वाले हैं कि दो हज़ार चौबीस में, कुछ लोग कह रहे हैं दो हज़ार चौबीस में हम लोग मोदी को दिखा देंगे, तो दो हज़ार चौबीस में अभी चार साल है, चार साल तक क्या करेंगे, पकौड़े तलेंगे, और पकौड़े सब लोग पकौड़े ही तलेंगे तो खरीदेगा कौन? खरीदने वाला ग्राहक चाहिए ना, कि कोई खरीदेगा ही नहीं। अभी देखिए आपका जो वर्तमान स्थिति है, दो हज़ार बारह में bank का वैकेंसी आता था बाईस हजार, बाईस हजार आई बी पी एस वैकेंसी देती थी। इस बार कितना आया है? ग्यारह सौ सड़सठ। इस बार कितना वैकेंसी आया है? दो हज़ार बारह में जब आपका वैकेंसी आता था तो बाईस हजार वैकेंसी आती थी। अभी वर्तमान में दो हज़ार बीस की आप वैकेंसी देख लीजिए, ग्यारह सौ सड़सठ को वैकेंसी आई है, पांच परसेंट वैकेंसी आई है। RAILWAY दो हज़ार उन्नीस में वैकेंसी देती है, अभी तक उसका पी टी भी नहीं होता है, SSC दो हज़ार अठारह भी क्लियर नहीं होता है। आखिर क्या मामला क्या है इतने दिन तक? अच्छा, दो हज़ार चौदह से लेके अब तक में मात्र तीन बार RAILWAY की वैकेंसी आई। इस छह साल में RAILWAY ने मात्र तीन बार वैकेंसी दिया। क्या तीन ही बार वैकेंसी देने के लिए आपको चुने थे? तो सारे के सारे लोगों को सरकार के खिलाफ आवाज उठानी है। एकता में देखिए शक्ति होती है, सब लोग मिलके एक आवाज उठाएगा और सरकार को झुकाना है, सरकार को सुनना पड़ेगा। नहीं कैसे सुनेगी, अपने आप को क्या समझती है सरकार?
एक चाणक्य अगर तय कर लेता है तो पूरे नंदवंश को उखाड़ के फेंक देता है, और एक जंगल से उठा करके एक छोटे से बच्चे चंदू को भारत का सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य बना देता है। तो यहां तो आपके साथ हजारों टीचर हैं, मैं आगे रह के बात करूंगा, आप मेरे पीछे पीछे बोलेंगे। हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से सरकार का विरोध करना है और खास करके इसे ट्विटर पे ट्रेंड करवाना है ताकि सरकार सुने। और सरकार ये जो लिखा हुआ भाषण पढ़ती है ना, सरकार को जो अधिकारी भाषण लिख के देते हैं उसको हम ही पढ़ा के भेजे हैं, मेरे ही जैसा कोई मास्टर पढ़ा करके भेजा है। तो इस बार सरकार का सामना मास्टर से है, इसलिए हमसे बात करना पड़ेगा सरकार को। ये मत सुने कि सरकार हम कुछ भी कह देंगे तो सब लोग मान लेंगे, ऐसा नहीं है। आप सब कुछ बेच देंगे, RAILWAY बिका जा रहा है। अगर अभी कोरोना का लॉकडाउन नहीं होता ना तो सरकार का होश ठिकाना आ जाता कि आप क्या कर रहे हैं। दो हज़ार उन्नीस में वैकेंसी देते हैं, बच्चे मेरे पास आते हैं, सर कब एग्जाम होगा? तो हम कहते हैं कि बेटा सरकार कह रही है अगस्त में होगा। अगस्त में आते बच्चे, अब क्या होगा? अक्टूबर में, नवंबर में, दिसंबर में, जनवरी में, फरवरी में, मार्च में, आखिर करें क्या? कब तक झूठ बोले? कब एग्जाम होगा? कभी कुछ नहीं। पर दो साल होने को आया, अभी तक सी बी टी वन नहीं हुआ, और सी बी टी वन के बाद सी बी टी टू, उसमें समय लगेगी, फिर हम उसके लिए आंदोलन करेंगे। वाह। और ये जो आपके पास, ये जो आपको सरकार जो यहां पर सी ई टी का एगो झुंझुना पकड़ाई है ना, ये सी ई टी देखिए मैं आपको अब भी बता रहा हूं, मैं reasoning का मास्टर हूं, सारे लॉजिक के साथ मैं बता रहा हूं। ये रिकॉर्डिंग रह जाएगी और बाद में आप इसे देखेंगे। अभी इस पे जो टेंथ लेवल पे सी ई टी लेगा, ट्वेल्थ लेवल पे, ग्रेजुएशन लेवल पे, दो गो टेंथ में, दो गो ग्रेजुएशन में और दो गो ट्वेल्थ में, टोटल कुल मिला के छह गो एग्जाम लेगा एक साल में। और ये एग्जाम सिर्फ और सिर्फ इसलिए लिया जाएगा ताकि बेरोजगार लोगों को ढक दिया जाए। बेरोजगारों को ढकने का ये एग्जाम चलेगा सी ई टी। ये जो अभी RAILWAY का फॉर्म ढाई करोड़ लोग, ये जो अभी अभी जो ढाई करोड़ लोग लोग RAILWAY का फॉर्म भरता है, वो फिगर बड़ा भीड़ ना दिखे वहां पर, उसको रोकने के लिए यहां पर यह काम सरकार करके आ रही है। छह वो एग्जाम लेगी, बिना कोई वैकेंसी का आपको परीक्षा में लगा देगी। बेरोजगारों को ढकने का तिरपाल है ये, बेरोजगारों को ढकने का ये तिरपाल है सी ई टी। सरकार एक पहले तो नियम बनाए कि किसी भी परिस्थिति में हम एक साल के अंदर कोई भी वैकेंसी को फाइनल क्लियर करवाएंगे, फाइनल ज्वाइनिंग लेटर देकर के। यू पी एस सी का कैसे होता है क्लियर समय पे? क्योंकि यू पी एस सी वाले लड़के होश ठिकाना ला देते हैं, उसको औकात ध्यान में आ जाता है सरकार को।
इसलिए आपको भी अब बातें करनी होगी। आगे मैं बात करूंगा, पीछे आप बात करेंगे। सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से आप सरकार का विरोध करेंगे। सरकार को बोलना पड़ेगा, मोदी जी आपके मन की बात हम नहीं सुनना चाहते, आप हमारे मन की बात सुनिए। हमारे मन की बात कौन सुनेगा? मीडिया नहीं हमारी बात उठा सकती, हम अपने चैनल से उठाएंगे, क्योंकि मीडिया पैसे पे बोलती है। मैं नहीं बोलता पैसे पे, मैं बोलूंगा अपने बच्चों के लिए, अपने लिए बोलूंगा। और सरकार को सुनना पड़ेगा। अगर नहीं सरकार सुनेगी तो मैं फिर कहना चाहूंगा एक चाणक्य की तरह कि एक मास्टर जब तय कर लेता है तो पूरा नंदवंश उखाड़ के फेंक देता है। हजारों मास्टर तुम्हें उखाड़ने के लिए तैयार हो गए हैं। याद रखे सरकार इस बात को कि एक चंद्रगुप्त के बदौलत जब नंदवंश को मिटाया जा सकता है तो हमारे लाखों चंद्रगुप्त अभी खड़े हैं। एक मैं यदि मैं सिर्फ पटना की गारंटी अगर आपको दे दूं तो पटना में वर्तमान परिस्थिति के अनुसार बारह लाख बच्चे हैं पटना में। सिर्फ पटना शहर में बारह लाख बच्चा है, जिसमें आठ लाख ऐसा स्टूडेंट है जो SSC और RAILWAY का है, जो जनरल कंपटीशन की तैयारी करता है। आठ लाख विद्यार्थी, इस आठ लाख विद्यार्थी में से चार लाख जिस दिन सड़क पर उतर गया ना, सरकार को पानी पिला देंगे हम। अपने आप को क्या समझती है सरकार? अगर नहीं इस पे बोलेगी, सरकार इस पे नहीं अमल करेगी, तो हम ऐसे चुप रहने वाले नहीं हैं। मैं आपको भी सीधे सीधे शब्दों में कह देना चाहता हूं, अगर जरूरत पड़ी मैं उतरूंगा सड़क पे सरकार के खिलाफ। मैं आपसे यहां पर वादा करता हूं, मैं समरेश सर वादा करता हूं कि यहां पर मैं उतरूंगा सरकार के खिलाफ, सड़क पे उतरूंगा। और ये हमको कंट्रोल करने के लिए आप जिस पुलिस दरोगा को उतारिएगा ना, वो हमरे चला है सब, हम ही पढ़ाए हैं सबको, हमरे जैसा कोई मास्टर पढ़ाया है उसको। और जिसका लिखा हुआ आप भाषण पढ़ते हैं ना, वो भी मेरा ही विद्यार्थी है, मेरे ही जैसा कोई मास्टर उसको पढ़ाया है। और ये सारे मास्टर अब आपके खिलाफ हो गए हैं, इसलिए अब आप होश में रहिएगा। आप सारे के सारे विद्यार्थी, सारे के सारे स्टूडेंट, सारे के सारे छात्र एक स्वर में बात करेंगे। कोई बीजेपी नहीं, कोई कांग्रेस नहीं, कोई पार्टी पक्ष नहीं, हम सिर्फ और सिर्फ विद्यार्थी हैं और हम एक विद्यार्थी बन के बात करेंगे। सरकार को हमारी बात सुननी पड़ेगी, नहीं कैसे सुनेगी? नीट पे रोज बात करेगा, जेई पे रोज बात करेगा। क्यों? क्योंकि करोड़पति का बेटा उसका फॉर्म भरता है। हम पे कोई नहीं बात करेगा, SSC पे कोई नहीं बात करेगा, RAILWAY पे कोई नहीं। क्यों? क्योंकि गरीब के बेटे इसके फॉर्म भरते हैं। बच्चे फोन करके कहते हैं सर मुझे पढ़ना है, क्या करूं?
कब एक महीना पटना में जब रहता है ना बच्चा, सिर्फ अगर मैं पटना सिटी की बात करूं तो एक महीना रहने का पांच हजार रुपया सिर्फ रहने और खाने का खर्चा है। एक साल का साठ हजार, दस हजार रुपया ट्यूशन फीस। अगर आप मेरे यहां पढ़ने आएंगे, मेरे जैसे छोटे मास्टर के यहां, जो आपको सात सौ इक्यावन में पढ़ा देते हैं FOUNDATION BATCH, और उसमें भी चौबीस परसेंट सरकार को टैक्स दे के साढ़े सात सौ में एक सौ अस्सी रुपया हम पहले सरकार को देते हैं, उसके बाद मेरे अकाउंट में पैसा आता है, और उसमें हम अपने सारे स्टाफ और सब कुछ को मैनेज करते हैं। तुम दस हजार में आपका पढ़ाई का काम हो जाएगा। सत्तर हजार रुपया आप एक साल में खर्च करते हैं, चार साल में एक एग्जाम इसका क्लियर नहीं हो पाता है। bihar SSC का क्या, दो हज़ार चौदह में वैकेंसी आई, अभी तक मेंस नहीं हुआ, छह साल हो गया। नीतीश बाबू कब इस पे बोलेंगे? चुनाव कराने को तो उनको जल्दी पड़ी। अमेरिका में चुनाव होता है, हो गया तो हमारे यहां क्यों नहीं होता है? अमेरिका में एग्जाम भी हो जाता है, हमारे यहां क्यों नहीं होता? अमेरिका में लोग बेरोजगारी पे बात करते हैं, हमारे यहां क्यों नहीं बात करते? चुनाव के समय बहाली आती है, चुनाव आएगा तो बहाली आएगा, नहीं आएगा तो नहीं आएगी बहाली। वाह रे वाह, ये कौन सा मजाक है? अब आपको हमारे साथ बात करनी पड़ेगी। इस बार सरकार का सामना सीधा मास्टर से है और मास्टर के पीछे करोड़ों विद्यार्थी हैं। मैं पटना की बदौलत चार लाख बच्चा जिस दिन हम उतार दिए ना, गांधी मैदान की कैपेसिटी भी इतनी नहीं है भरने की। सरकार अगर सोचती है कि विरोध करने के लिए उतरेगा ना ही, तो हम बिहार पुलिस को उतार देंगे, फलाना पुलिस को उतार देंगे, वो संभाल लेगी। अरे हमारे विद्यार्थी है, सब गुरु गुरु होता है, ध्यान रखनी रखिएगा आप। इसलिए जोर से बोलना है और जोर से बोलना है सरकार के खिलाफ। आजकल सरकार नया ट्रेंड सीख लिया कि सरकार के खिलाफ जो भी बोलेगा उसको कह देगी ये एंटी नेशनल है, एंटी बीजेपी है। ना तो मैं, मुझे बीजेपी से नफरत है, मुझे किसी से नफरत नहीं है, लेकिन अगर आप विद्यार्थी से नफरत करेंगे तो मुझे आपसे नफरत है। मुझे सिर्फ और सिर्फ वैकेंसी और एग्जाम से लेना देना। मैं मास्टर हूं, मेरा काम राजनीति करना नहीं है। आज तक मैंने पॉलिटिक्स के बारे में कुछ नहीं बोला। मैं छह साल से पढ़ा रहा हूं, दो हज़ार चौदह में मैंने पढ़ाना शुरू किया, तब से लेकर आज तक आपको पता है मैंने पॉलिटिक्स के बारे में एक शब्द नहीं बोला, क्योंकि मैं महात्मा तिलक की तरह आपको बताना चाहता हूं कि मेरा काम राजनीति करना नहीं है, मेरा काम पढ़ाना है। लेकिन अगर सरकारें निकम्मी हो जाएगी, नहीं सुनेगी, तो हमें बोलना पड़ेगा। आप सबको हमारे साथ बोलना पड़ेगा, हमारे पीछे चलना पड़ेगा। अगर सरकारें लाठी चलाएगी तो पहले मेरे ऊपर गिरेगी, उसके बाद कुछ होगा। किसी भी परिस्थिति में मैं आगे रहूंगा। अगर सरकार गोली भी चलाएगी तो मैं आगे रहूंगा।
लेकिन सरकार को बात करना पड़ेगा और ऐसी नौबत नहीं आएगी। हमें अभी लॉकडाउन का भी पालन करना है। हम किसी संविधान की मर्यादा को कभी नहीं तोड़ेंगे, हम कभी अमर्यादित भाषा का प्रयोग नहीं करेंगे। आप, मैं सारे बच्चे को मे, मेरा यह आदेश है कि आप भी कभी भी किसी भी परिस्थिति में सरकार के खिलाफ या किसी के खिलाफ अभद्र भाषा का प्रयोग ना करें, क्योंकि उससे हमारे संस्कार का पता चलता है। हम विद्यार्थी हैं, हम टीचर हैं, हम कभी भी किसी भी परिस्थिति में गलत बात नहीं बोलेंगे, लेकिन हम जो बोलेंगे वो हमारी बात में दम होगा, हमारी बात सही होगी, हमारी बात सरकार को सुनना पड़ेगा। अगर रोजगार नहीं होगा तो सरकार भी चाहिए। एक बात मैं और बता देता हूं, ये जो हम आपको अभी बताए इसके बारे में, सिटी का जो झुंझुना पकड़ा गया, आपको लगता है कुछ बच्चे ये सोचते हैं कि हम दो हज़ार चौबीस में मोदी को दिखा देंगे, हम दो हज़ार चौबीस में मोदी को दिखा देंगे। अरे दो हज़ार चौबीस में बीजेपी मोदी को पीएम कैंडिडेट ही नहीं बनाएगी, आप क्या कर लेंगे उस समय? और हम चार साल तक क्या करेंगे? उन्नीस सौ पचास में मोदी जी का डेट ऑफ बर्थ है, सितंबर में वो सत्तर साल के हो जाएंगे, चौबीस में वो चौहत्तर साल के हो जाएंगे, पचहत्तर में बीजेपी नेता को रिटायर करती है। इस बात की कौन गारंटी लेता है कि चौबीस में पीएम बनाने के लिए बीजेपी उनको आगे करेगी, किसी दूसरे नेता को कर देगी? वो वो कहेगा कि मोदी जी जो किए वो रहने दीजिए, हम आ गए अब हम सब ठीक कर देंगे, जैसे मोदी जी बोले थे। चौबीस बाद की बात है, अभी वर्तमान कंडीशन में अगर सरकार नहीं सुनेगी तो हम उसको हिला के रख देंगे। आप किसी भी पार्टी पक्ष के समर्थक हो और करते रहिए समर्थन, मुझे कोई मतलब नहीं है, लेकिन बेरोजगारों के खिलाफ एक छात्र होने के नाते आपका यह छात्र धर्म कहता है कि आप सरकार के खिलाफ बात करें। छह साल में क्यों नहीं होता है किसी भी चीज का एग्जाम? एक बार चुनाव ऐसे ही करवा के देखो। एक एन टी पी सी का एग्जाम लेने के लिए अभी तक तो वेंडर नहीं मिला है आपको, एग्जाम कौन करवाएगी इसके लिए एजेंसी नहीं मिला। मतलब आप क्या कहें, सरकार के अंदर इतनी भी ताकत नहीं है कि वो एक एजेंसी खोज पाए एग्जाम लेने के लिए। और अगर आपके अंदर एक एजेंसी भी डिसाइड करने की शक्ति नहीं है तो आप दे दीजिए इस्तीफा, हम डिसाइड कर लेंगे, आप मुझे दीजिए, कर लेगा इस देश का मास्टर है, पढ़ा लिखा उतना समझ में आता है, कर लेगा वेंडर डिसाइड करवा लेगा एग्जाम, है इतनी ताकत। आपसे नहीं होता है तो आप कह दीजिए कि हमसे एग्जाम नहीं होता, हम करवा लेंगे एग्जाम, आता है हमको करवाना। लेकिन नहीं, आप वो भी नहीं बोलेंगे, आप लिखा हुआ भाषण पढ़ देंगे और सोचेंगे कि हम तो बड़े शहंशाह हैं। बारे वाह, आप ही शहंशाह हैं, हम लोग तो यहां पे सिर्फ आप कह दिए पकौड़ा तले, सब लोग पकौड़े ही तलो। इसलिए विद्यार्थी को राजनीति, देश नीति ये आनी चाहिए, क्योंकि अगर सरकारें निरंकुश हो जाएगी तो उनको समझाएगा कौन? सरकारें अगर अपनी मर्यादा भूल जाएगी तो फिर उसे सवाल पूछेगा कौन? जानते हैं कि स्कूल और कॉलेज नहीं क्यों नहीं खोला जा रहा है? क्योंकि ये शिक्षा जो है सवालों को जन्म देती है। अभी मैं आपको ये पच्चीस क्वेश्चंस का डिस्कशन करवाऊंगा। इस पच्चीस क्वेश्चन में आप हमसे एक सौ सवाल पूछेंगे। क्यों? क्योंकि आपकी पढ़ाई हो रही है, और जब तक सवाल नहीं पूछेंगे तब तक आपका डाउट क्लियर नहीं होता। और ये सवाल आप क्यों पूछेंगे? क्योंकि हम आपको पढ़ा रहे हैं। शिक्षा सवालों को जन्म देती है, और इसीलिए सरकार कह सरकार चाहती है कि कोई पढ़े ना, अनपढ़ रहेगा इंडिया तभी तो चमचा और देश अंधभक्त बनेगा इंडिया, तभी तो नेताओं के पीछे पीछे चलेगा। अब पढ़ेगा इंडिया तब तो आगे बढ़ेगा इंडिया। तो हमें अपना ध्यान पढ़ाई पे और ज्यादा लगाना है, और ज्यादा जानकारी जुटानी है, ज्यादा से ज्यादा पढ़ेंगे, ज्यादा से ज्यादा मेहनत करेंगे, लेकिन सरकार के खिलाफ भी बोलेंगे और जोर से बोलेंगे, जोर से बोलेंगे। आगे मैं बोलूंगा, पीछे आप सब बोलेंगे। चलिए, बहुत अच्छी बात है। खाली अपने ही मन की बात करेंगे, हमारे मन की बात तो कोई सुनेगा नहीं। तो मैंने आपको जितनी भी बातें कहें कही है, ये सारी चीजों को आप ध्यान रखेंगे। हमारी कोई जाति नहीं है, हमारी हमारा कोई धर्म नहीं है, हमारा कोई पॉलिटिक्स नहीं है, कुछ नहीं है। हमारी एक ही जाति है, हमारा एक ही धर्म है कि हम बेरोजगार हैं। और सरकारें समय पर एग्जाम नहीं करवाती है, सरकारें वैकेंसियां नहीं देती है। RAILWAY का तीन गो वैकेंसी आता है छह साल में। मोदी जी आपको सिर्फ तीन वैकेंसी देने के लिए नहीं चुने थे। इस देश का युवा आपको दो करोड़ रोजगार देने के लिए चुना था। आपने कहा था कि हम एक साल में दो करोड़ रोजगार देंगे। आप दो करोड़ रोजगार देना तो छोड़ो, आपने दो करोड़ का छीन लिया। बच्चे फोन करके रोते हैं, गुरुजी पिताजी की जॉब चली गई, मुझे पढ़ना है। पिताजी कहते हैं औकात नहीं है बेटा पढ़ाने की, क्या करें, सरकार एग्जाम ले नहीं रही है। हम पटना आए थे पचास हजार रुपया एक लाख रुपया लेके कि छह महीना साल भर रहेंगे, पढ़ेंगे, सरकार एग्जाम लेगी, पास कर जाएंगे, नौकरी करेंगे, गरीबी दूर करेंगे अपने परिवार की, मेहनत करेंगे। सर दिन रात मेहनत कर रहे हैं, दो साल से पढ़ रहे हैं सर, एग्जाम का कुछ पता ही नहीं है, अब क्या करें।
सिर्फ हमारा विरोध सिर्फ सरकारी नौकरी की वैकेंसियों को लेकर के है, तो हम लोग उसी के बारे में बात करेंगे अपने हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से। मैं भी आवाज उठाऊंगा, मेरे साथ आप आवाज उठाइए, आगे आगे मैं चलूंगा, पीछे आप चलिए। चलिए अभी यहीं तक, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।